जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Photon Learning यूट्यूब चैनल पर। चलिए दोस्तों, आज पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य के बारे में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इससे पहले हमने एंशिएंट हिस्ट्री और उसके बाद Medieval History बिल्कुल कंप्लीट करवा दी है। अठारह सौ सत्तावन तक की सारी हिस्ट्री हमने डिस्कस कर ली है। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो पहले आप वो वीडियोस देख लीजिए। सारी सारी पीडीएफ आपको हमारे telegram channel के ऊपर मिलेंगी। देखिए, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हुई थी। आपको याद हो तो हम दिल्ली सल्तनत जब पढ़ रहे थे तो 1336 के आसपास जो थे वो मोहम्मद बिन तुगलक शासन कर रहे थे उस टाइम पे दिल्ली के ऊपर। तो उसी टाइम पे दक्षिण भारत के अंदर एक विजयनगर नाम का साम्राज्य स्थापित हुआ था। चलिए बिना किसी देरी के डिटेल में आज की क्लास डिस्कस करते हैं। और इस लेक्चर की पीडीएफ भी आपको हमारे telegram channel के ऊपर मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया हुआ है, चैनल को ज्वाइन कीजिए और पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें उस टाइम का 1336 के आसपास का दक्षिण भारत का मैप दिया गया है। देखिए यहाँ पे आप लगा सकते हो कर्नाटक, और कर्नाटक के नीचे की साइड, नीचे की साइड दोस्तों विजयनगर साम्राज्य था, ठीक है। और इससे ऊपर जो है पांच भाग आप देख रहे, देख रहे हो, अहमदनगर, बरार, बीजापुर, बीदर और गोलकुंडा। इन पांचों से मिला मिलकर के एक साम्राज्य और था जिसका नाम था बहमनी साम्राज्य। इसके बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। ऊपर वाला ये है बहमनी साम्राज्य और नीचे वाला ये है विजयनगर साम्राज्य। यहाँ पे दोस्तों दो नदियां हैं, एक तो कृष्णा नदी है और एक है नीचे तुंगभद्रा नदी। तो जो मतलब कृष्णा नदी के ऊपरली साइड जो एरिया था वो बहमनी साम्राज्य था, और जो तुंगभद्रा नदी है जिसके नीचे की साइड का जो एरिया है ये vijaynagar empire था। और इन दोनों नदियों का जो बीच का एरिया था उसको रायचूर दोआब बोला गया है, रायचूर। इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। रायचूर काफी उपजाऊ एरिया था ये, इसको लेकर के इन दोनों साम्राज्यों के बीच में लड़ाई भी होती रहती थी रायचूर दोआब को लेकर के, ठीक है। तो जब हमने बात की कि मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम की जो बात है कि ये मोहम्मद बिन तुगलक दक्षिण की तरफ आया था सैन्य अभियान करने के लिए, ज्यादा सफल तो ये नहीं हो पाया था, लेकिन यहाँ पे ये दो भाइयों को बंदी बना के अपने साथ ले गया था, ठीक है। दिल्ली ले गया था दो भाइयों को, और उन दो भाइयों को उसने मतलब जबरदस्ती, अ, मुस्लिम धर्म उसने कबूल करवा लिया था उन दोनों भाइयों से। उनको कैद में भी रखा, थोड़े दिन बाद उनको छोड़ दिया गया और उनसे बोला गया कि अब दक्षिण भारत की तरफ जाके मतलब इस्लाम का प्रचार प्रसार कीजिए। तो वो यहाँ पे आते हैं, लेकिन यहाँ पे आने के बाद वो इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार नहीं करते, वो हिंदू होते हैं। दोबारा से हिंदू धर्म वो मतलब, अ, अपना लेते हैं और फिर एक नए साम्राज्य की स्थापना करते हैं। तो मध्यकाल में स्थापित होने वाला प्रथम हिंदू राज्य विजयनगर साम्राज्य था। याद रखिए दोस्तों, पहला हिंदू साम्राज्य, हिंदू राज्य था मध्यकाल भारत का।
जो कि 1336 ईस्वी में स्थापित हुआ था। इसकी स्थापना हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 ईस्वी में माधव विद्यारण्य की प्रेरणा से की थी। अब ये माधव विद्यारण्य कौन थे, इनके गुरु मान सकते हो आप इनको, क्योंकि जब मोहम्मद बिन तुगलक इनको लेके गया था वहां पर जबरदस्ती इस्लाम धर्म इनसे कबूल करवाया गया, लेकिन वापस आने के बाद इन्होंने ही इनको थोड़ा समझाया था, मतलब कि आपसे जबरदस्ती ये धर्म कबूल करवाया गया है, आप एक्चुअल में हिंदू हो। तो फिर इनकी बात मानकर दोबारा इन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया था और इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। पहले इसका नाम हम्पी या हस्तिनावती था। याद रखना दोस्तों, हम्पी जो आज के टाइम में कर्नाटक के अंदर है, मतलब इसको पहले हम्पी ही बोला जाता था पूरे एरिया को। यह नगर बाद में विजयनगर के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। शुरू में क्या बोलते थे, हम्पी या हस्तिनावती। विजयनगर साम्राज्य पर दोस्तों चार वंशों ने शासन किया है टोटल। इन सबके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आया था संगम वंश, उसके बाद आया सुलु वंश, फिर तुलु वंश और फिर अरवेडु वंश। जो जो इंपॉर्टेंट बातें होंगी सारे डिस्कस करेंगे इनके बारे में हम। अगर वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं संगम वंश के बारे में। संगम वंश दोस्तों 1336 ईस्वी से लेकर के चौदह ईस्वी तक रहा था। डेट अगर आप मतलब ज्यादा याद भी नहीं रखोगे तब भी काम चल जाएगा, बस इतना जरूर याद रखिए कि स्थापना कब हुई थी और जो जो इंपॉर्टेंट डेट होगी वो आपको बता दी जाएंगी कि आपको याद रखनी है पक्का ही। तो हरिहर एवं बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना की थी। तो संगम कौन थे? इन दोनों भाइयों के पिता थे संगम, तो उन्हीं के नाम पर इस राजवंश की स्थापना की गई थी। सबसे पहले बात करते हैं हरिहर के बारे में। हरिहर प्रथम, हरिहर प्रथम का शासन दोस्तों 1336 से लेकर के 1356 ईस्वी तक रहा। तो संगम वंश का प्रथम शासक कौन था? हरिहर प्रथम संगम वंश का प्रथम शासक था। इसने अनेगुंडी को अपनी राजधानी बनाया। किसको अपनी राजधानी बनाया था इसने? अनेगुंडी को। इसने अपने शासन के सत्रह वर्ष बाद विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया। फिर इस नगर के नाम पर ही इसका नाम क्या पड़ा? विजयनगर साम्राज्य इसका नाम पड़ा। तो सत्रह सालों तक दोस्तों अनेगुंडी ही राजधानी थी। लास्ट के तीन वर्ष ही मतलब इसने बदल के विजयनगर को राजधानी बनाया था। आगे क्या होता है, तेरह सौ छियालीस में इसने होयसल राज्य को विजयनगर के अंदर मिला लिया था। होयसल भी दोस्तों दक्षिण भारत के अंदर पड़ता है। सबसे पहले इसने होयसल को विजयनगर के अंदर मिलाया। तेरह सौ सैंतालीस में बहमनी साम्राज्य की स्थापना से विस्तार रुक गया। बहमनी साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में। अब ऊपर की तरफ तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना हो गई, नीचे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हो ही चुकी थी पहले, तो ऊपर की तरफ ये विस्तार नहीं कर पाए। तेरह सौ छप्पन ईस्वी में क्या हो जाता है, हरिहर प्रथम की मृत्यु हो जाती है। तो इसके शासनकाल के लिए बस मतलब आपको इतना ही याद रखना है जितना हमने आपको बताया है यहाँ पे। आगे देखते हैं बुक्का प्रथम, जो इनके भाई थे बुक्का प्रथम, वो आए तेरह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर के तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी तक उन्होंने शासन किया।
हरिहर प्रथम के बाद बुक्का प्रथम शासक बना। इसने मदुरई को जीतकर विजयनगर साम्राज्य में मिला लिया। तो सबसे पहले इसके भाई ने होयसाल को मिलाया था, अब इसने मदुरई को भी मतलब जीत करके समय विजयनगर साम्राज्य के अंदर मिला लिया। तो नीचे की तरफ तो विस्तार बढ़ता जा रहा था। इसने अपना एक राजदूत चीन भी भेजा था। किसने? बुक्का प्रथम ने। इसने वैदिक धर्म को प्रोत्साहन दिया और इसी उपलक्ष्य में वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि धारण की। कौन सी उपाधि धारण की थी? वेद मार्ग प्रतिष्ठापक। ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, याद रखना। तो इसके बारे में बस आपको इतना ही याद रखना है, काफी रहेगा आपके लिए। इसके बाद आते हैं हरिहर द्वितीय। हरिहर द्वितीय आगे आते हैं 1377 से लेकर के 1404 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। ये कौन था? ये जो बुक्का प्रथम थे जिसके बारे में हमने पढ़ा, ये इसका पुत्र था। कौन? हरिहर द्वितीय। तो हरिहर द्वितीय सिंहासन पर महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण करके बैठा था। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है दोस्तों कि विजयनगर साम्राज्य का कौन सा शासक था जो महाराजा धीराज की उपाधि लेकर बैठा था? ये हरिहर द्वितीय थे। इसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों पर विजय प्राप्त की। तो ये एरिया इसको मतलब इसने जीत करके अपने अंदर मिला लिया था। बहमनी सुल्तानों के कई बड़े आक्रमणों को उसने विफल किया था और उन्हें कई बार हराया भी था, क्योंकि बहमनी और विजयनगर के बीच मतलब संघर्ष होते रहते थे। इसकी सबसे बड़ी सफलता पश्चिम के बहमनी राज्य से बेलगांव और गोवा छीनना था, यानी कि इसने बेलगांव और गोवा को छीन लिया था पश्चिम के बहमनी राज्य से। इसने श्रीलंका के राजा से भी कर वसूला था। ये कहीं पे लिखा गया है दोस्तों, मतलब किसी अभिलेख के अंदर ये साक्ष्य मिले हैं कि इसने श्रीलंका के राजा से भी कर वसूला था, यानी कि श्रीलंका तक भी इन राजाओं का शासन पहुंच गया था। सफलतापूर्वक राज करने के बाद हरिहर द्वितीय की मृत्यु 1404 ईस्वी में हो जाती है। तो 1404 ईस्वी में इनकी भी डेथ हो जाती है। इसके बाद आते हैं विरूपाक्ष प्रथम 1404 ईस्वी में। हरिहर द्वितीय का पुत्र होता है, क्या नाम होता है? विरूपाक्ष। 1404 ईस्वी में पिता की मृत्यु के बाद इसने सिंहासन पर अधिकार कर लिया। राजगद्दी पर अधिकार करने के बाद शीघ्र ही विरूपाक्ष प्रथम अपने ही भाई बुक्का द्वितीय के द्वारा अपदस्थ कर दिया जाता है। बुक्का द्वितीय आते हैं इनके भाई, तो इनके द्वारा इनको पद से हटा दिया जाता है। तो इस प्रकार से इनका जो शासनकाल था वो काफी छोटे समय तक ही रहता है। इसके बाद आते हैं दोस्तों बुक्का द्वितीय। इन्होंने इनको शासन से हटाया था, लेकिन हटाने के बाद ये भी ज्यादा टाइम तक टिक नहीं पाए। इनका भी सिर्फ दो साल तक का ही मतलब शासनकाल रहा। साम्राज्य के सिंहासन पर बैठे जाने के समय उसके भाई विरूपाक्ष प्रथम ने उसका विरोध किया था। अब विरूपाक्ष प्रथम इसका विरोध करता है, तो इन दोनों के बीच संघर्ष होता है। ये भी सिर्फ दो साल तक की शासन मतलब शासक बनता है। इसके बाद आते हैं दोस्तों देवराय प्रथम, 1406 ईस्वी से लेकर के 1422 ईस्वी तक, यानी कि ये 16 साल तक शासन करते हैं। यह हरिहर द्वितीय के बाद विजयनगर साम्राज्य का वास्तविक उत्तराधिकारी था, क्योंकि विरूपाक्ष के बारे में हमने पढ़ा, विरूपाक्ष ने बस एक ही साल शासन किया था 1414 में, और बुक्का द्वितीय ने दो साल ही शासन किया था। तो देवराय प्रथम जो आते हैं ये वास्तविक उत्तराधिकारी होते हैं हरिहर द्वितीय के बाद।
इसे अपने शासनकाल में बहमनी सुल्तान फिरोज शाह के आक्रमण का सामना करना पड़ता है। जो बहमनी सुल्तान होता है एक फिरोज शाह, इसके इनके बारे में दोस्तों हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे बिल्कुल डिटेल में। तो इनके आक्रमणों का सामना करना पड़ता है। फिरोज शाह बहमनी से पराजित होने के कारण देवराय प्रथम ने अपनी पुत्री का विवाह फिरोज शाह के साथ कर दिया था। तो फिरोज शाह बहमनी से पराजित हो गया था। देवराय प्रथम ने राज्य में सिंचाई की सुविधा के लिए तुंगभद्रा, तुंगभद्रा आएगा दोस्तों, तुंगभद्रा नदी पर बांध बनाकर नहरें निकलवाई थी। तो काफी अच्छा काम इन्होंने किया था। इसके बाद इसके शासनकाल में ही इटली का यात्री निकालो कोंटी, याद रखना दोस्तों, जो ये मतलब फॉरेन फॉरेनर जो यात्री थे, ये भारत के अंदर जितने भी आए हैं ना, इनसे हर एक से क्वेश्चन बनता है हर एक एग्जाम के अंदर। तो इटली का यात्री कौन था? निकालो, निकालो कोंटी। ये 1420 ईस्वी में विजयनगर की यात्रा पर आता है। ये डेट भी आपको याद रखनी है, 1420 ईस्वी में आया था। किसके शासनकाल के दौरान आया था ये? ये आया था देवराय प्रथम के शासन के दौरान। देवराय प्रथम के दरबार में प्रसिद्ध तेलुगु कवि श्रीनाथ रहते थे। यह भी क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों कि जो तेलुगु कवि श्रीनाथ थे वो किसके दरबार में रहते थे? ये देवराय प्रथम के दरबार में रहते थे। 1422 ईस्वी में क्या होता है, देवराय प्रथम की मृत्यु हो जाती है और इसके बाद जो अगले शासक आते हैं वो आते हैं देवराय द्वितीय। इनका भी शासनकाल काफी लंबा था, 1422 से लेकर के 1446 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। तो देवराय प्रथम के बाद उसका पुत्र रामचंद्र 1422 ईस्वी में सिंहासन पर बैठा, परंतु कुछ महीनों में ही उसकी मृत्यु हो जाती है। इनको ज्यादा याद नहीं रखना दोस्तों, बस आपको मतलब जानकारी के लिए बता रहे हैं कि इसके बाद रामचंद्र आता है, कुछ ही महीनों में उनकी डेथ हो जाती है। रामचंद्र के बाद उनका भाई वीर विजय गद्दी पर बैठता है, लेकिन उसका शासनकाल भी काफी छोटे समय तक ही रहता है। रामचंद्र के बाद कौन आई? वीर विजय। अगला शासक कौन बनता है? वीर विजय का पुत्र देवराय द्वितीय अगला शासक बनता है। यही इस वंश का सबसे महान शासक माना जाता है। कौन? देवराय द्वितीय, जो जनसाधारण में इंद्र के अवतार माने जाते थे। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इनको जनसाधारण यानी आम पीपल जो जनता थी इनको इंद्र का अवतार मानती थी। किसको? देवराय द्वितीय को। इसके समय में फारस के शासक शाहरुख ने अब्दुल रज्जाक को अपना दूत बनाकर इसके दरबार में भेजा था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस ये, मतलब इस बार के सीजीएल के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि जो अब्दुल रज्जाक थे वो मतलब किसके शासनकाल में भारत के अंदर आए थे, विजयनगर साम्राज्य की उन्होंने यात्रा की थी, तो देवराय द्वितीय के शासनकाल के अंदर आए थे वो। देवराय द्वितीय ने बड़ी संख्या में अपनी सेना में मुसलमानों को भर्ती किया था और उनके लिए मस्जिद का निर्माण भी करवाया था। एक अभिलेख में देवराय द्वितीय को गज बेटकर, गज बेटकर का मतलब होता है हाथियों का शिकारी, तो गज बेटकर भी किसको कहा गया है? देवराय द्वितीय को। 1446 ईस्वी में दोस्तों इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इनके बारे में याद रखना, सबसे महान शासक माने गए हैं ये, मतलब संगम वंश के देवराय द्वितीय। अब्दुल रज्जाक जो फारस के शासक शाहरुख ने इनको भेजा था, तो ये भी इसी के शासनकाल के दौरान विजयनगर की यात्रा पर आए थे।
इसके बाद दोस्तों मल्लिकार्जुन आते हैं 1446 से लेकर के 1465 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। तो देवराय द्वितीय के बाद उसका पुत्र मल्लिकार्जुन विजयनगर साम्राज्य का अगला शासक बनता है। उसके समय में उड़ीसा एवं बहमनी के आक्रमण में उड़ीसा ने कोंड बिंदु एवं उदयगिरी के किले पर अधिकार कर लिया था। किसने अधिकार कर लिया था? उड़ीसा ने। मतलब उड़ीसा और बहमनी के बीच तो संघर्ष हुआ था, इसमें उड़ीसा एक टाइप से जीत गया था और उसने कोंड बिंदु और उदयगिरी के किले पर अधिकार कर लिया था। इसको उड़ीसा के गजपति शासकों ने बुरी तरह पराजित किया था। इसको भी, किसको? मल्लिकार्जुन को। किसने? उड़ीसा के गजपति शासकों ने बुरी तरह से इसको पराजित किया था। कुछ समय के बाद चंद्रगिरी के नरसिंह सुलुव ने उसका सिंहासन उससे छीन लिया। किससे छीन लिया? जो इसकी बात करें तो मल्लिकार्जुन की, मल्लिकार्जुन से नरसिंह सुलुव ने सिंहासन छीन लिया और ये इसका खुद का इसी का सामंत है, यानी कि एक मंत्री टाइप था मल्लिकार्जुन का ही। कौन? नरसिंह सुलुव। अपनी हार के अपमान को न सहन सह कर पाने के कारण सहन नहीं कर पाए तो 1465 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। किसकी? मल्लिकार्जुन की। ठीक है दोस्तों, तो इन्हीं के मंत्री ने एक टाइप से इन्हीं के सामंत ने इससे सिंहासन छीन लिया था। इसके बाद आते हैं विरूपाक्ष द्वितीय, 1465 से लेकर के 1485 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। विरूपाक्ष द्वितीय संगम वंश का अंतिम शासक था। याद रखना पहला और अंतिम दोस्तों याद रखना, पहले कौन थे? हरिहर प्रथम थे और अंतिम कौन है? विरूपाक्ष द्वितीय। और सबसे महान शासक कौन थे? देवराय द्वितीय। ये तीन तो आपको पक्का याद ही रखने हैं। 1485 ईस्वी में विरूपाक्ष की हत्या कर दी जाती है और संगम वंश की समाप्ति हो जाती है। तो 1336 ईस्वी में स्टार्ट हुआ था, 1485 ईस्वी में ये खत्म हो गया। तीन शासकों के नाम मैंने आपको बताए, पहले वाला हरिहर प्रथम, उसके बाद विरूपाक्ष, लास्ट वाला विरूपाक्ष द्वितीय और देवराय द्वितीय, ये याद रखने हैं। दो फॉरेन यात्री आए थे, मतलब ट्रैवलर आए थे इनके काल में। एक तो कौन थे? अब्दुल रज्जाक जो फारस से थे, और एक इटली के जो यात्री थे उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कौन आए थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे कौन सा वंश आया? सुलुव वंश, 1485 ईस्वी लेकर के 1505, यानी कि सिर्फ आप लगा सकते हो 20 साल का ही इनका शासनकाल था। ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से पूछे नहीं जाते हैं, मेन बस आपसे यही पूछा जाता है कि इसके संस्थापक कौन थे सुलुव वंश के। तो इस वंश का संस्थापक कौन था? सुलुव नरसिंह था। सुलुव नरसिंह के बारे में पढ़ा ना कि सुलुव नरसिंह ने क्या किया था, इनसे जो मल्लिकार्जुन थे इनसे सिंहासन छीन लिया था। तो इस वंश का संस्थापक सुलुव नरसिंह था। इसके दो पुत्र थे, तिम्मा व इमाडी नरसिंह। याद रखना तिम्मा व इमाडी नरसिंह किसके पुत्र थे? सुलुव नरसिंह के।
तिम्मा की हत्या के पश्चात इमाडी नरसिंह को गद्दी पर बैठाया गया। इसके शासनकाल में वास्तविक शक्तियां उसके सेनापति नरसा नायक के पास थी। किसके पास थी? नरसा नायक के पास। तो इसके बाद 1505, यहाँ पे 1505 आएगा दोस्तों। 1505 ईस्वी में नरसा नायक के पुत्र, नरसा नायक जो थे इनके सेनापति थे, इनके सेनापति के पुत्र वीर नरसिंह ने इमाडी नरसिंह की भी हत्या कर दी। यानी कि तिम्मा की हत्या पहले ही हो चुकी थी, मतलब कर दी गई थी, और इमाडी नरसिंह की हत्या नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह ने कर दी और तुलु वंश की स्थापना की। तो सिर्फ 20 साल तक की इनका शासनकाल था, 1485 से लेकर के 1505। अब आगे आता है तुलु वंश। यहाँ से दोस्तों काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं तुलु वंश से। तो तुलु वंश कब से कब तक चला था? 1505 से लेकर के 1570 ईस्वी तक इनका शासनकाल था। स्थापना किसने की थी? वीर नरसिंह ने। तो पहले वीर नरसिंह के बारे में पढ़ते हैं। 1505 से लेकर के 1509, चार साल तक वीर नरसिंह का शासनकाल रहा था। तो 1505 ईस्वी में नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह ने इमाडी नरसिंह की हत्या कर दी थी और तुलु वंश की स्थापना की थी। वीर नरसिंह का पूरा शासनकाल आंतरिक विद्रोह एवं आक्रमणों से प्रभावित रहा। मतलब इनके राज्य के अंदर ही लोग विद्रोह करते रहते थे, तो इनके चार साल का जो शासनकाल था वो आंतरिक विद्रोहों से और आक्रमणों से प्रभावित रहा। 1509 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके बारे में आपको ज्यादा कुछ याद रखने की जरूरत भी नहीं है। इसके बाद आते हैं दोस्तों कृष्ण देव राय, जिसके बारे में सबसे ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत है। कृष्ण देव राय इस वंश का सबसे महान शासक कौन था? कृष्ण देव राय। एक एक लाइन दोस्तों याद रखनी है, एक एक लाइन के अंदर क्वेश्चन छिपा हुआ है। ये 8 अगस्त 1509 ईस्वी को शासक बनता है। कौन? कृष्ण देव राय। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्ण देव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया। बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों कि सॉरी बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में किसको भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया? तो ये थे राजा कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय ने अपने सफल सैनिक अभियानों के अंतर्गत 1509 से 1510 ईस्वी में बीदर के सुल्तान महमूद शाह को अदोनी के समीप हराया। इनके बारे में अगली अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों। बीदर जो है, हमने ऊपर बताया था ना कि जो पांच राज्यों से बनके एक साम्राज्य बना था, बहमनी साम्राज्य, उसी के अंदर एक बीदर आता था। तो इन्होंने 1509 और 1510 ईस्वी में बीदर के सुल्तान महमूद शाह को अदोनी के समीप हराया था। आगे 1512 ईस्वी में कृष्णदेव राय ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल खान को हराकर रायचूर पर अधिकार किया था। रायचूर क्या था दोस्तों? रायचूर ये वही एरिया था, दो नदियों के बीच का उपजाऊ क्षेत्र, रायचूर दोआब बोलते हैं जिसको। तो इन्होंने बीजापुर के शासक को भी हराया था 1512 ईस्वी में, जिनका नाम क्या था? यूसुफ आदिल खान। उसके बाद गुलबर्गा के किले पर अधिकार कर लिया था इन्होंने। किसने? राजा कृष्णदेव राय ने। 1513 से 18 ईस्वी के बीच कृष्णदेव राय ने उड़ीसा के गजपति शासक प्रताप रुद्रदेव से कम से कम चार बार युद्ध किया। जब उड़ीसा के शासकों ने पहले हराया था ना, संगम वंश के शासकों को हमने डिस्कस किया था, तो उन्हीं गजपति शासकों को राजा कृष्ण देव राय ने चार बार हराया लगातार युद्ध में। तो चार बार की पराजय से निराश होकर के प्रताप रुद्र रुद्रदेव ने कृष्ण देव राय से संधि की प्रार्थना करके उसके साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया। तो काफी मतलब तेजस्वी राजा थे ये, काफी आप बोल सकते हो इनको, जिस तरीके से हमने अभी पढ़ा इनके बारे में कि चार लगातार चार बार इनको हराया था, तो आप सोच सकते हो कितने पराक्रमी राजा रहे होंगे ये। 1520 ईस्वी तक कृष्णदेव राय ने अपने <clears throat> समस्त शत्रुओं को परास्त करके अपने पराक्रम का परिचय दिया था। तो 1520 ईस्वी तक जितने भी आसपास के इसके शत्रु थे तो उन सबको इन्होंने पराजित कर दिया था। कृष्णदेव राय ने तेलुगु में अमुक्त माल्याद, वेरी इंपॉर्टेंट, अमुक्त माल्याद एवं संस्कृत में जाम्बवंती कल्याणम की रचना की है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं दोस्तों कि जाम्बवंती या जम्बवंती कल्याणम किसकी रचना है, और अमुक्त माल्याद तो हजारों बार पूछा गया है। ये राजा कृष्णदेव राय की रचना है और ये तेलुगु में लिखी गई है अमुक्त माल्याद। कृष्णदेव राय को आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि <clears throat> उपाधि इसको मिली गई, मिली हुई थी। क्या क्या? आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह, ये उपाधियां इनको मिली हुई थी। इसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस, डोमिंगोस पायस और बारबोसा विजयनगर आए थे। ये दोनों दोस्तों पुर्तगाली यात्री थे, याद रखना कौन कौन, डोमिंगोस पायस और बारबोसा, ये विजयनगर आए थे इनके शासनकाल में। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, आठ विद्वान रहते थे, जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता था। ये इसके दरबार की शोभा बढ़ाते थे। जो आठ मतलब तेलुगु के काफी विद्वान व्यक्ति थे, आठ इनको अष्ट दिग्गज बोला जाता था। अष्ट दिग्गजों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण अलसानी पेदन, एक तो ये है दोस्तों अलसानी पेदन और तेनालीराम थे, वेरी इंपॉर्टेंट तेनालीराम। अलसानी पेदन को तेलुगु कविता के पितामह की उपाधि प्रदान की गई थी। तो तेलुगु कविता के पितामह की उपाधि किसको दी गई थी? अलसानी पेदन को। इनकी मुख्य कृति कौन सी है? मनुचरित तथा हरित कथा सार, हरि कथा सार। मनुचरित और हरि कथा सार इनकी दो मुख्य कृतियां हैं, इनको याद रखना। पांडुरंग महात्म्य, पांडुरंग महात्म्य की रचना तेनालीराम रामकृष्ण ने की थी, जिनके बारे में मैंने पढ़ा ना कि तेनालीराम भी इनके अष्टदिग्गजों में शामिल थे। तो पांडुरंग महात्म्य की रचना इन्होंने की थी तेनालीराम ने। कृष्णदेव राय के शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लासिकल युग कहा जाता है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो मतलब अपनी चरम सीमा पर था, अपनी पराकाष्ठा पर था उस टाइम पे तेलुगु साहित्य, किसके काल में? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। आगे नागलपुर नामक नए नगर, नागलपुर, हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कृष्णदेव राय ने करवाया था। विट्ठल स्वामी मंदिर दोस्तों ये काफी बार पूछा गया है, इसका निर्माण किसने करवाया था? राजा कृष्णदेव राय ने ही करवाया था। तो अपने मतलब सफलतापूर्वक शासनकाल के बाद पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में राजा कृष्णदेव राय की मृत्यु हो जाती है। तो इनके बारे में आपको हर एक चीज याद रखनी है जो भी आपको पढ़ाई गई है।
कृष्णदेव राय के बाद इसका भतीजा अच्युत्य देव राय अगला शासक बना। इसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री नूनिज विजयनगर आया था। ये मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हो सकता है कि एग्जाम के अंदर आ जाए। पुर्तगाली यात्री नूनिज जो थे वो किसके शासनकाल के दौरान विजयनगर आए थे? ये अच्युत्य देव राय के शासनकाल के दौरान विजयनगर आए थे। इसके बाद दोस्तों सदाशिव राय आते हैं, 1542 से लेकर के 1570 ईस्वी तक शासन करते हैं ये सदाशिव राय। तो इस वंश का ये अंतिम शासक था। इसके एक सेनापति थे दोस्तों जिनका नाम था राम राय। किसके सेनापति थे ये? सदाशिव राय के। राम राय ने ही शासन की सारी शक्तियां उस टाइम पे अपने हाथ में ले ली थी। यह एक साम्राज्यवादी सेनापति था, यानी कि अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। इसने क्या किया कि बहनी, बहमनी साम्राज्य के जो पांच राज्य थे, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर, बरार और अहमदनगर, इसमें इन्होंने मतलब इन सभी के बीच फूट डालने की इसने कोशिश की, लेकिन हुआ क्या, इसके विपरीत परिणाम हुआ और बहमनी साम्राज्य के पांच राज्यों में से बरार को छोड़कर शेष चारों ने मिलकर 1565 ईस्वी में विजयनगर पर हमला कर दिया और इसी युद्ध को तालीकोटा का युद्ध बोला जाता है। ये भी क्वेश्चन दोस्तों काफी बार पूछा गया है। तालीकोटा का युद्ध कब हुआ? 1565 ईस्वी में। किस किस के बीच हुआ ये आप बोल सकते हो, बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के बीच में युद्ध हुआ था। युद्ध के मैदान में सेनापति राम राय मारा गया। तो सेनापति मर गया दोस्तों। इसके बाद क्या किया, सदाशिव राय ने अपना अगला सेनापति बनाया जिसका नाम क्या था, तिरुमल था। ये भी दोस्तों गद्दार प्रवृत्ति का व्यक्ति था तिरुमल भी। तो तिरुमल ने आगे चलकर क्या किया, सदाशिव राय की ही हत्या कर दी, यानी जिसका ये सेनापति था उसकी ही इन्होंने हत्या कर दी और एक नया वंश बनाया, नए वंश की स्थापना की जिसका नाम था आरवीडु वंश। तो ये आरवीडु वंश की स्थापना कब होती है दोस्तों? 1570 ईस्वी के लगभग तिरुमल इस वंश की स्थापना करते हैं, आरवीडु वंश की। संस्थापक का नाम दोस्तों बस, बस याद रख सकते हो आप, और कुछ चीज ज्यादा मतलब इसके अंदर याद रखने वाली चीज है नहीं इस वंश के अंदर। यह वंश दक्षिण भारत के विजयनगर साम्राज्य का चौथा और अंतिम वंश था। पेनुगोंडा इस वंश की राजधानी थी, ये भी आप याद रख सकते हो, पेनुगोंडा इस वंश की राजधानी थी। इस वंश का अंतिम शासक श्रीरंग तृतीय था, जिसके राज्य में तंजोर, मैसूर, मदुरई स्वतंत्र राज्यों का निर्माण कर लिया था। मतलब इन्होंने तंजोर ने मैसूर मतलब अलग हो गए थे, अपने आप को स्वतंत्र घोषित इन्होंने कर दिया था और इस टाइप से विजयनगर साम्राज्य का पतन हो जाता है। 1570 ईस्वी के आसपास इसका मतलब वो है स्थापना होती है इस वंश की, अरविडु वंश की। और 1650 मतलब 1650 के आसपास क्या होता है, विजयनगर साम्राज्य का अंत हो जाता है, पतन हो जाता है। इसके बाद थोड़ी दोस्तों विजयनगर की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो देख लेते हैं किस तरीके की थी। तो विजयनगर साम्राज्य का प्रशासन केंद्रोन्मुखी था।
केंद्रोन्मुखी का मतलब क्या होता है दोस्तों? मतलब जैसे हमारी केंद्र सरकार जो भी बोलेगी वैसे ही आपको करना पड़ता है। उसी तरीके से वहां पर भी जो राजा डिसाइड करता था, बड़े बड़े डिसीजन राजा ही लेता था खुद ही, मतलब तो केंद्रोन्मुखी प्रशासन उस टाइम पे व्यवस्था थी। विजयनगर राज्य का स्वरूप राजतंत्रात्मक था। राजतंत्रात्मक तो था ही दोस्तों, राजा होते थे उस टाइम पे, जिसका प्रमुख कौन होता था? खुद राजा होता था। विजयनगर के राजा राय की उपाधि धारण करते थे। किसकी उपाधि धारण करते थे? राय की। और खुद को ईश्वर के तुल्य मानते थे, खुद को ईश्वर के समान मानते थे विजयनगर के राजा। इस काल में राजा की सहायता के लिए दो परिषदें होती थी। कौन कौन सी? एक राज्य परिषद और एक मंत्री परिषद। राज्य परिषद क्या थी दोस्तों? इसका स्वरूप थोड़ा बड़ा होता था, थोड़ा व्यापक होता था। राजा इसी की सलाह पर नीतियां बनाते थे, बड़े बड़े डिसीजन जो भी लेते थे राजा वो इसी परिषद के आधार पर लेते थे, राज्य परिषद के आधार पर। आगे दोस्तों मंत्री परिषद, इसका स्वरूप छोटा होता था, इसमें कुल 20 सदस्य होते थे। इसमें प्रधानमंत्री, उप मंत्री और विभागों, कई विभागों के सदस्य होते थे। इसमें विद्वान राजनीति में निपुण 50 से 70 वर्ष की आयु वाले निपुण व्यक्तियों को शामिल किया जाता था मंत्री परिषद के अंदर। इसका अध्यक्ष महाप्रधानी या प्रधानमंत्री बोलते थे वो होता था। राजा व युवराज के बाद इनका स्थान होता था, सबसे पहले राजा, उसके बाद राजा के पुत्र युवराज और फिर महाप्रधानी या प्रधानमंत्री का स्थान होता था। आगे दोस्तों भू राजस्व व्यवस्था देख लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विजयनगर साम्राज्य में राजकीय <clears throat> आय का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा था? वो भू राजस्व था, जिसे शिष्ट कहा जाता था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। शिष्ट किसको बोला जाता था? भू राजस्व को बोला जाता था उस टाइम पे शिष्ट। तो भू राजस्व होता दोस्तों वो भूमि की उपज के आधार पर निर्धारित किया जाता था। जहां पे ज्यादा उपज होती थी वहां से ज्यादा टैक्स वसूला जाता था। सामान्यतः यह एक तिहाई से लेकर के एक चौथाई के बीच होता था, वन थर्ड से लेकर वन फोर्थ के बीच होता था ये। तो सोलहवीं शताब्दी के मध्य में सदाशिव राय के काल में नाइयों को व्यावसायिक कर से मुक्त कर दिया गया था। किनको? नाइयों को। किसके काल में? सदाशिव राय के काल में। तो दोस्तों हमने पूरे विजयनगर साम्राज्य को बिल्कुल डिटेल में पढ़ा है। पूरे लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। काफी मेहनत लगती है ऐसा कंटेंट बनाने में। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, हम बहमनी साम्राज्य के बारे में डिस्कस करेंगे और फिर हमारी पूरी Medieval History पूरी खत्म हो जाएगी अठारह सौ सत्तावन तक की। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Photon Learning टीम की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में।